नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं TV20 news पर अपने क्षेत्रों की ताजा तरीन खबरें। मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। देखते रहिए TV20 news, बने रहिए हमारे साथ।
दक्षिण भारत का मुख्य त्यौहार ओणम, जिसे बड़े ही धूमधाम से आजमगढ़ में मनाया गया। केरला, तमिलनाडु के रहने वाले लोगों ने अपने इस त्यौहार को धूमधाम से तो मनाया ही था, साथ ही लजीज भोजन पकवान तैयार करके एक दूसरे को खिलाकर त्यौहार की खुशियां मनाई गई। बताया जाता है कि जिस तरह से भारत में होली और दशहरा मनाया जाता है, उतना ही महत्व ओणम त्यौहार होता है। हार्वेस्टिंग के बाद मनाया जाने वाला त्यौहार खुशियों का त्यौहार होता है, जो लगातार 10 दिनों तक चलता है और सभी अपने अपने तरीके से इसको सेलिब्रेट करते हैं। जागृत वेलफेयर फाउंडेशन के तत्वावधान में गोलबाज बहादुर में इस त्यौहार को धूमधाम से मनाया जा रहा है। इस मौके पर केरला और तमिलनाडु के रहने वाले लोगों के साथ एक दूसरे को बधाई भी दी। इस मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में पधारे एडीएम वित्त आजाद भगत सिंह ने जहां ओणम की बधाई दी, तो वहीं इस हार्वेस्टिंग के फेस्टिवल के इस त्यौहार की ओर धूमधाम से मनाए जा रहे परंपरागत त्यौहार की शुरुआत पर शुभकामनाएं दी। इस मौके पर टिंटू गुप्ता ने कहा कि हमारी सोच है कि आजमगढ़ पूर्वांचल के लोग इस ओणम त्यौहार के बारे में जानें और इसे सेलिब्रेट करें। वह इस मौके पर पहुंचे बच्चे और महिलाओं ने अपने अपने तरीके से इस त्यौहार का लुत्फ उठाया और आपस में खेलकूद का आयोजन कर और लजीज पकवान बनाकर खिलाकर एक दूसरे को बधाइयाँ दी।
जागृति का नाम से आज सब केरला लोगों को बुला के ओणम त्योहार बनवाया है, क्योंकि आज ओणम का केरला में आज ओणम सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो एक ट्रेडिशनल एक कल्चरिंग त्योहार है। तो कहाँ कहाँ केरला लोग होते हैं वहाँ ये त्योहार बनाया जाता है, लेकिन आजमगढ़ में कभी ऐसा हुआ नहीं था। तो हमने सोचा जागृति का नाम से आज ओणम बनाया जाए, कितना केरला लोग को बुलाया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा केरला लोग को बुला के ओणम त्योहार बनाने का कोशिश किया। लेकिन आज वर्किंग डे था, काफ़ी लोग छुट्टी लेके केरला ही चले गए थे त्योहार बनाने, और काफ़ी वर्किंग डे का वजह से भी कुछ लोग नहीं आ पाया, लेकिन काफ़ी लोग आना वाला है और लोग ऐसे आते जाते रहेंगे। हम सबके लिए अलग केरला का पूरा केरला तरीका का खाना भी बनवाई है, पूरा तैयार भी सिर्फ केरला तरीका से ही बनाया गया है आज का त्यौहार के लिए, पूरा ट्रेडिशनल तरीका से पूरा dressing.
Your name?
Neetu.
You are celebrating Onam in Azamgarh. What you have to say?
Just that because of Jagriti Welfare Foundation, we have got a unique idea that the North Indian must mingle with the South Indians. And as an Indian, for the unity and diversity, we must thank Tinku ma'am that she has taken a step, and we are hoping for celebrating Onam every year with such a zeal and enthusiasm.
Onam is celebrating in Azamgarh first time. What you have to say to local people of Azamgarh that they also celebrate and enjoy this Onam festival?
See, because India is a vast land and Unfortunately, we are divided into South India and North India because of the terrains of the earth. So just as a unique one, we need to mingle up the culture. So as the North Indians should celebrate and mingle with us to celebrate Onam and the other festivals which are mostly located to the South India. And as South Indian, I must say that because
बहुत अच्छा लग रहा है, हम लोग केरला का कल्चर यहाँ पे मतलब देख रहे हैं और पहली बार मेरा एक्सपीरियंस है, तो आज बहुत अच्छा दिन है। और यहाँ के मतलब केरला के कुछ कुछ चीज़ें, हम लोग ओणम हो गया, तो हम लोग ओणम एक फेस्टिवल है, हार्वेस्ट फेस्टिवल, जो कि हम लोग अपने उत्तर प्रदेश आजमगढ़ में इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। बहुत मेरा अच्छा एक्सपीरियंस है और अब हम लोग सोचा हर साल इस फेस्टिवल को मतलब सेलिब्रेट करेंगे और मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, तो आप सभी को हैप्पी ओणम।
AZAMGARH के लोगों के लिए क्या कहना चाहोगे जो ओणम में ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें, इसके क्या मैसेज देना चाहोगे?
आजमगढ़ के लिए लोगों के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि आजमगढ़ के सभी लोगों को जुड़ना चाहिए इस फेस्टिवल को। एक उनके लिए एक नया फेस्टिवल है जो कि एक साउथ स्टेट का एक फेस्टिवल है। जैसे हम लोग यहाँ पे दशहरा सेलिब्रेट करते हैं।
वेलफेयर क्या कहना चाहोगे?
जागृति वेलफेयर द्वारा आज ये ओणम का त्यौहार मनाया गया, जो कि हार्वेस्टिंग सीजन की खुशी में मनाया जाता है। और आप लोगों ने मुझे इनवाइट किया। और देखिए, त्यौहार तो हर्षोल्लास और आपसी प्रेम और सद्भाव को बढ़ाने के लिए मनाया जाता है और हमारी शुभकामनाएं हैं और हम चाहते हैं कि आने वाले वर्षों में भी इसको मनाया जाए और पारस्परिक सौहार्द और मेल तालमेल बढ़ाया जाए। इसके लिए जागृति को हम धन्यवाद भी करेंगे। ठीक।